Hey guys, welcome back to channel, this is the YouTube boy with you. The Hundred 2022 का पंद्रहवा मुकाबला Trent Rockets और बर्मिंघम फोनिक्स के बीच में खेला जाने वाला है। 15 अगस्त का दिन है, एजबस्टन में ये मुकाबला खेला जाने वाला है, यानी कि बर्मिंघम के होम ग्राउंड पे ये मुकाबला खेला जाने वाला है। रात 11 बजे से आप इसे लाइव देख सकते हैं। तो हमेशा की तरह हम इस वीडियो में करने वाले हैं इस मुकाबले की बात, यानी कि हम आपको बताएंगे कौन सी टीम ये मुकाबला जीत सकती है। पिच रिपोर्ट पूरे डिटेल के साथ आपको बताया जाएगा, एक एक प्लेयर का प्रीव्यू किया जाएगा। हमेशा की तरह रिसेंट परफॉर्मेंस की हम बात करेंगे, की स्टैट्स भी बताएंगे, Dream11 की एसएलजीएल टीम भी जो है डिस्कस करेंगे और पांच का पंच भी बताएंगे। यानी कि बहुत सारी बातें इस मैच से रिलेटेड हम करने वाले हैं। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है ये, तो आप वीडियो को पूरा देखना। आगे बढ़ने से पहले आपको तीन काम करने हैं। सबसे पहले तो इस वीडियो को अभी लाइक कर देना है, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हो। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम, अगर पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम, हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि हमारे Telegram चैनल से जुड़ने के बाद सेवेंटी टू एट्टी परसेंट जो है आप प्रॉफिट में ही रहोगे। सेवेंटी टू एट्टी परसेंट टाइम आप प्रॉफिट में रहोगे। फाइनल अपडेटेड टीम वहाँ पर दी जाती है, साथ ही साथ जो भी ऑन गोइंग मैचेज होते हैं दी Hundred के साथ वो वहीं पर कवर किए जाते हैं। तो फटाफट हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, comment बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। शुरुआत करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो एजबस्टन में ये मुकाबला खेला जाने वाला है, जहां पर पांच दी Hundred के मुकाबले खेले जा चुके हैं। 155 प्लस का एवरेज स्कोर है, खूब सारा रन इस ग्राउंड पर हमें देखने को मिलता है। दो बार मैच डिफेंड हुए हैं और तीन मैच यहां पर चेस हुए हैं। स्कोरिंग पैटर्न देखें तो यहां पर एक भी बार 130 से नीचे का स्कोर नहीं बना है। 130 से 150 के बीच दो बार और 170 प्लस तीन बार बना है। पांच मैचों में तीन बार यहां पर 170 प्लस का स्कोर बना है। अब इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि यहाँ के विकेट बल्लेबाजों को कितना फेवर करती है, यहाँ के विकेट पर बल्लेबाज बैटिंग करना, बल्लेबाजी करना कितना एंजॉय करते हैं। टी ट्वेंटी मैचों की बात की जाए तो तिरासी टी ट्वेंटी मुकाबले इस ग्राउंड पर खेले जा चुके हैं। एक सौ बासठ प्लस का एवरेज स्कोर है, छियालीस मैच डिफेंड हुए हैं और छत्तीस मैच यहाँ पर चेस हुए हैं। ओवरऑल रिकॉर्ड ये कहता है कि यहाँ पर ज़्यादातर मैच डिफेंड होते हैं। टी ट्वेंटी मैचों का स्कोरिंग पैटर्न देखिए तो हम देख सकते हैं कि एक सौ पचास से नीचे यहाँ चौबीस बार बना है, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच तीस बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच बारह बार और एक सौ नब्बे प्लस सत्रह बार यहाँ पर बन चुका है। आखिरी मुकाबला 10 अगस्त 2022 को खेला गया था बर्मिंघम और, और साउदर्न ब्रेव के बीच। एक सौ छिहत्तर पहली पारी में बने थे और दूसरी पारी में एक सौ तेईस बन पाए। तिरपन रन से बर्मिंघम की टीम ये मुकाबला जीत गई। उससे पहले 9 अगस्त 2021 को जो मुकाबला खेला गया था उसमें बर्मिंघम की टीम ने एक सौ चौरासी रन बैक टू बैक बड़े स्कोर इस ग्राउंड पर बर्मिंघम की टीम ने किए हैं और दूसरी टीम को back to back all out भी किया है। इक्यानवे रन पे ऑल आउट कर दी बर्मिंघम की टीम ने और तिरानवे रन से मुकाबला जीत गई। उससे पहले चार अगस्त 2021 को ओवल के खिलाफ बर्मिंघम ने एक सौ बहत्तर रन बोर्ड पर खड़ा किया, सॉरी ओवल ने एक सौ बहत्तर रन बोर्ड पे खड़ा किया और बर्मिंघम ने उसे चेस कर लिया, छह विकेट से मुकाबला जीत गई। उससे पहले एक अगस्त 2021 को Trent Rockets और बर्मिंघम के बीच में मुकाबला खेला गया था, एक सौ चौवालीस रन बने थे और एक सौ पैंतालीस बनाकर छह विकेट से बर्मिंघम की टीम मुकाबला जीत गई। यानी कि पिछले चार मुकाबले यहाँ पर जो खेले गए हैं उसमें बर्मिंघम की टीम चारों ही मुकाबले जीती। आप देख सकते हो बड़ी बड़ी जीत दर्ज की है। दो मैच इन्होंने चेस किया है, दो मैच बड़े अंतराल से डिफेंड भी किया है। और इन चार मैचों में आप देख सकते हैं कि दो मैच डिफेंड हुए हैं और दो मैच चेस हुए हैं। फिफ्टी फिफ्टी का आंकड़ा रहा है दी Hundred मुकाबलों में पिछले चार मुकाबलों के स्टैट्स के अकॉर्डिंग। यहाँ के विकेट बल्लेबाजों को खूब फेवर करती है, बहुत सारा रन हमें देखने को मिलता है और बर्मिंघम की टीम इस ग्राउंड पर बहुत ही अच्छा खेलती है। होम एडवांटेज एक तो उनके साथ रहता है, साथ ही साथ यहाँ के विकेट को ये लोग खूब इंजॉय करते हैं। इस बनाम स्पिन आंकड़े की बात की जाए तो पांच मुकाबले दी Hundred के इस ग्राउंड पर खेले जा चुके हैं, जिसमें बयालीस विकेट पेसर्स को और पच्चीस विकेट स्पिनरों को मिले हैं। पेसर्स को स्पिनर्स के मुकाबले इस विकेट पर ज़्यादा विकेट मिलते हैं, तो कोशिश करें कि पेसर्स को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी टीम में शामिल करें। दोनों टीमों के बीच दो हेड टू हेड मुकाबले खेले गए हैं, माफ कीजिएगा तीन हेड टू हेड मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें दो बर्मिंघम की टीम जीती है और एक Trent Rockets की टीम जीती है। हेड टू हेड रिकॉर्ड में बर्मिंघम की टीम यहाँ पर थोड़ी आगे नजर आ रही है। इस साल इन दोनों टीमों के बीच एक मुकाबला खेला गया है और वो मुकाबला Trent Rockets ने जीता था। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो बैक टू बैक दो मुकाबले जीत कर आ रही है बर्मिंघम की टीम। पिछले पांच मुकाबलों में तीन जीते हैं, दो हारे हैं। वहीं Trent Rockets पिछले पांच मुकाबलों में सिर्फ एक हारे हैं, चार जीते हैं और बैक टू बैक तीन मुकाबले जीत कर आ रहे हैं। इस साल Trent Rockets का प्रदर्शन बहुत ही अच्छा रहा है। दूसरे नंबर पर टीम बनी हुई है, तीन मैच खेली है, तीनों ही मुकाबले जीती है, एक भी मैच हारी नहीं है। बर्मिंघम की टीम तीसरे नंबर पे बनी हुई है, पिछले साल की रनर अप टीम है, इस साल भी अच्छा परफॉर्म करी है, तीन मैचों में दो जीते हैं और एक मैच Trent Rockets से हारे हैं। आइए अब बर्मिंघम फोनिक्स की बात कर लेते हैं, देखते हैं कि इनकी टीम से किन किन खिलाड़ियों को हमें पिक करना है और क्या हो सकती है इनकी प्लेइंग इलेवन। तो सेम कॉम्बिनेशन के साथ ये टीम उतर सकती है। क्रिस बेंजामिन की और विल स्मिथ की जोड़ी हमें देखने को मिल सकती है। Moeen Ali, Liam Livingstone, Matthew Wade जैसे खतरनाक बल्लेबाज मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करेंगे। कुछ खतरनाक पेसर्स जो है इनकी टीम से गेंदबाजी करेंगे और कुछ एक्सपीरियंस गेंदबाज, स्पिनर्स गेंदबाज इनकी टीम से गेंदबाजी करेंगे। तो सेम कॉम्बिनेशन के साथ फोनिक्स की टीम उतर सकती है और इनका परफॉर्मेंस इस साल बहुत अच्छा रहा है। आखिरी मुकाबला ये तीन रन से जीत कर आ रहे हैं, एक सौ तीस रन सिर्फ बोर्ड पे बनाया था और उससे भी डिफेंड कर लिया। वेल्स फायर के खिलाफ तीन रन से मुकाबला जीत गए और इन्होंने अपनी गेंदबाजी की ताकत का प्रदर्शन किया, ये दिखाया कि इनके गेंदबाज क्या कर सकते हैं। आखिरी मुकाबले में मैथ्यू वेड ने अच्छी बल्लेबाजी की थी, टॉम हेवल का, होवेल का प्रदर्शन बहुत ही अच्छा था, हैम का प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा था, केन रिचर्डसन ने अच्छी गेंदबाजी की थी, बैट्समैन ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया था, दैट्स वाई ये टीम एक सौ तीस रन पे ऑल आउट हो गई और उसके बाद से इनके गेंदबाजों ने बहुत ही अच्छा काम किया और एक सौ तीस का एक छोटा सा टोटल इन्होंने डिफेंड कर लिया। रिचर्डसन और हैम ने दो दो विकेट लिए और होवेल ने इक्कीस रन बनाने के साथ साथ एक विकेट लिया। बहुत ही अच्छा प्रदर्शन रहा ओवरऑल। बल्लेबाज थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेड नज़र आ रहे हैं इस सीजन, थोड़ा सा अनस्टेबल नज़र आ रहे हैं, बट इसी के लिए बर्मिंघम की टीम जानी जाती है। इनके बल्लेबाज बहुत ज़्यादा खतरनाक है, वो बात अलग है कि थोड़े अनप्रेडिक्टेड हैं, थोड़े अनस्टेबल हैं, बट अगर एक बार टिक गए, इनका कोई भी एक बल्लेबाज टिक गया तो फिर वो बड़ी पारियां खेलता है और अकेले ही पूरे मैच को बदलने की क्षमता रखता है। आइए अब इनके प्लेयर्स का प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं क्रिस बेंजामिन की। तो क्रिस बेंजामिन जो है पिछले पाँच मैचों में एक भी मैच में अच्छा नहीं खेले हैं, बैक टू बैक फ्लॉप पारियां दे रहे हैं। पिछले पाँच मैचों में तीन बार ये डबल डिजिट भी क्रॉस नहीं कर पाए हैं और Trent Rockets के खिलाफ तीन पारियों में इक्यावन रन बनाए, जिसमें से एक ही पारी में इन्होंने चौवालीस रन बनाया था और उसके बाद दो मैचों में चार और तीन का स्कोर किया। इस वेन्यू पर पाँच मैचों में नब्बे रन बनाए। उतना अच्छा फॉर्म नहीं है इनका। साथ ही साथ रिकॉर्ड भी इनका उतना अच्छा नहीं है, इसलिए मैं इनको रिकमेंड नहीं करूंगा। ये मेरी तरफ से रिकमेंडेड प्लेयर नहीं है। अगर आप चाहो तो अपनी जीएल टीम में ट्राई कर सकते हो। अगले प्लेयर आते हैं वेल स्मिथ। 101 रनों की विध्वंसक पारी खेली थी और उस मैच में मैंने आपसे कहा था कि ये आपकी जीएल टीम में गेम चेंजर हो सकते हैं। और फाइनल अपडेटेड टीम में भी हमने ये बताया था टेलीग्राम पे कि इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बनाना अपने जीएल टीम में। अगर आपने हमें टेलीग्राम पे फॉलो किया होगा, हमारी वीडियो को अगर आप पूरा देखते होंगे तो आप उस दिन जरूर जीते होंगे। तो 101 रन बना चुके हैं। हालांकि कंसिस्टेंट प्लेयर नहीं है, कंसिस्टेंसी इनकी बल्लेबाजी में बिल्कुल भी नजर नहीं आ रही है। पिछले पाँच पारियों में सिर्फ एक सौ एक रन की पारी हमें देखने को मिली। Trent Rockets के खिलाफ सात और दो का स्कोर किया है, दो मैचों में सिर्फ नौ रन ही बना पाए हैं। अब ऐसे प्लेयर्स को कौन अपनी टीम में शामिल करेगा, लेकिन ऐसे ही प्लेयर्स आपको ग्रैंड लीग जितवाते हैं। और ये देखिए चार पारियां इस ग्राउंड पर, इस वेन्यू पर खेलें और सिर्फ चार पारियों में ही दो सौ छियासठ रन, समझ रहे हो, एवरेज निकाल लेना, चार पारियों में दो सौ छियासठ रन, ढाई सौ से ज़्यादा रन सिर्फ चार पारियों में, मतलब कि सत्तर से भी ज़्यादा का एवरेज है इस ग्राउंड पर इनका। और इसी ग्राउंड पर ये एक सौ एक की पारी खेल कर आ रहे हैं, चार मैचों में दो सौ छियासठ रन बना चुके हैं। ये वेन्यू इनको बहुत ज़्यादा सूट करता है और जब भी ये इस वेन्यू पर बल्लेबाजी करते हैं इनका कॉन्फिडेंस सातवें आसमान पर चला जाता है। और मुझे लगता है कि इस मैच में भी इनके बल्ले से बड़ी पारी आ सकती है, एटलीस्ट फिफ्टी तो लगाएंगे ही, तो इनको अपनी टीम में ज़रूर शामिल करें। जीएल टीम में आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी इनको बना सकते हैं। हाईली रिकमेंडेड प्लेयर है, अपनी टीम में जरूर शामिल करें। अगले प्लेयर आते हैं मोइन अली। पिछले दो मैचों से कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाए हैं, विकेट भी नहीं लिए हैं, लेकिन उससे पहले पैंतीस रन एक विकेट, अट्ठाईस रन एक विकेट, एक विकेट ऑन एन एवरेज प्रदर्शन कर रहे हैं। साथ ही साथ ध्यान देने वाली बात यह है कि ये इनका होम ग्राउंड है। पैंतीस रन एक विकेट, छत्तीस run back to back दो पारियां जो खेले हैं Trent Rockets के खिलाफ, उसमें इन्होंने डिसेंट परफॉर्मेंस किया है, थर्टी प्लस का स्कोर किया है। तीन मैचों में इकहत्तर रन बनाए, दो विकेट लिए Trent Rockets के खिलाफ। इस वेन्यू पर पांच मैच खेले हैं, एक सौ इक्यानवे रन बनाए और दो विकेट भी लिया है। तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करेंगे और जब भी ये Trent Rockets के खिलाफ खेलते हैं डिसेंट पारियां खेलते हैं, फॉर्म ओके ओके हैं, गेंदबाजी में आपको विकेट्स लेकर दे सकते हैं, तो इसलिए ये मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड प्लेयर है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मैं इनको रिकमेंड नहीं करूंगा। अगले प्लेयर आते हैं लियम लिविंगस्टोन। आखिरी मुकाबला अच्छा नहीं किया था, सिर्फ चार रन बना पाए थे, विकेट भी नहीं मिला था। उससे पहले इक्कीस रन, सैंतालीस रन, एक विकेट। कंसिस्टेंसी इनकी बल्लेबाजी में भी इस वक्त हमें नज़र नहीं आ रही, लेकिन फॉर्म बहुत ही अच्छा है और बल्लेबाज किस टाइप के है ये बताने की जरूरत नहीं है। जब भी खेलते हैं बड़ी पारियां खेलते हैं, लंबे लंबे छक्के लगाने की क्षमता रखते हैं और इनके लिए कोई भी ग्राउंड बड़ा नहीं है। ध्यान देने वाली बात क्या है ये देखिए, Trent Rockets के खिलाफ तीन मैच खेले और सिर्फ तीन मैचों में एक सौ इकसठ रन बनाए हैं, दो विकेट लिया है। और ये देखिए तीन मैच जो खेले उसमें सैंतालीस रन एक विकेट, छियालीस रन एक विकेट, अड़सठ run back to back decent पारियां, बड़ी पारियां खेले हैं ये Trent Rockets के खिलाफ। और जब भी ये Trent Rockets के खिलाफ बल्लेबाजी करते हैं अच्छा स्कोर करते हैं। इस वेन्यू पर पांच मैच में एक सौ एक रन दी Hundred में बना चुके हैं। हाईली रिकमेंडेड प्लेयर हैं, इनको अपनी टीम में जरूर शामिल करें। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी ये बेहतरीन पिक हो सकते हैं, तो आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो, बोथ एस एल जी एल किसी भी टीम में बना सकते हो। अगले प्लेयर आते हैं मैथ्यू वेड। आखिरी मुकाबले में अड़तीस रन इन्होंने बनाया था, उससे पहले फॉर्म इनके साथ नहीं था।
इस वेन्यू पर एक मैच खेलें, दस रन बनाए, पांचवें छठवें नंबर पर बल्लेबाजी करेंगे। इनके टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज बहुत ही अच्छे फॉर्म में हैं। इस वेन्यू पर विल स्मिथ अच्छा खेलते हैं तो हो सकता है कि वो अंत तक खेलें। साथ ही साथ लियम लिविंगस्टोन भी इस ग्राउंड पर अच्छा खेलते हैं, सामने वाली टीम के खिलाफ अच्छा खेलते हैं, तो हो सकता है वो भी लंबी पारी खेल जाए। तो ऐसे में इनकी बल्लेबाजी आनी थोड़ी मुश्किल है, तो मैं इनको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। हालांकि आखिरी मैच में बहुत अच्छा खेले थे तो आप इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हो, बट मैं इनको अपनी टीम में शामिल नहीं करूँगा। एक तो ये विकेट कीपर है और मैं जिस विकेट कीपर को लेने वाला हूँ वो टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करता है, ना कि पाँचवें छठवें नंबर पे, तो इनको मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। अगले प्लेयर आते हैं होमंड। आखिरी मुकाबले में सत्रह रन बनाया था, उससे पहले एक रन, अट्ठाईस रन, सत्रह run, पच्चीस रन, ओके ओके फॉर्म है। साथ ही साथ नीचे बल्लेबाजी करते हैं छठवें सातवें नंबर पे, Trent Rockets के खिलाफ नीचे बल्लेबाजी करते हुए अट्ठाईस और तेईस की दो पारियां खेले हैं, दो मैचों में इक्यावन रन बनाए। बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कहा जाएगा नीचे के हिसाब से। अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स करता है तो ऐसे ही बल्लेबाज जो है टीम की इज्जत को बचाते हैं। बाएं हाथ के बल्लेबाज है, आप अपनी टीम में इनको शामिल कर सकते हो, बट ये मेरी तरफ से रिकमेंडेड नहीं है, उतने अच्छे टच में नहीं है और मुझे नहीं लग रहा है कि इस मैच में ये परफॉर्म करने वाले हैं और मुझे ये भी नहीं लग रहा है कि इनका टॉप ऑर्डर कोलैप्स करने वाला है। ओवेल की बात की जाए तो आखिरी मुकाबले में अच्छा प्रदर्शन किए थे, इक्कीस रन बनाए थे, एक विकेट लिया था, उससे पहले एक विकेट, ग्यारह रन, एक विकेट, दो विकेट। फॉर्म अच्छा है, डिसेंट फॉर्म है। इस वेन्यू पर पांच मैचों में सात विकेट ले चुके हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि Trent Rockets के खिलाफ तीन मैच खेले हैं और अभी तक इनका खाता भी नहीं खुला है। Trent Rockets के खिलाफ अभी तक ये एक विकेट भी नहीं ले पाए हैं तीन मैचों में। इकतीस रन जरूर बनाए लेकिन विकेट इन्हें नहीं मिला है, मेरी तरफ से रिकमेंडेड नहीं है। अपने रिस्क पे आप अपनी जीएल टीम में शामिल कर सकते हो। टॉम हैम की बात की जाए तो आखिरी मुकाबले में तेरह रन बनाया था, दो विकेट लिया था, उससे पहले एक विकेट, दो विकेट, इक्यावन रन, दो विकेट, तैंतालीस रन। फॉर्म बहुत ही अच्छा है, लगातार विकेट ले रहे हैं। जैसे आखिरी मुकाबले में दो विकेट लिया था, दो विकेट मल्टीपल टाइम दो दो विकेट लिया है पिछले पांच पारियों में और रन भी करने की क्षमता रखते हैं। अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स कर जाता है तो बल्लेबाजी आती है तो रन भी कर सकते हैं, साथ ही साथ विकेट भी ले रहे हैं। तो विकेट के लिए मैं इनको अपनी टीम में शामिल करूंगा। ट्रेंट के खिलाफ आखिरी मुकाबला जो खेले थे इस साल, उसमें इन्होंने दो विकेट लिया था, दो मैचों में तीन विकेट Trent Rockets के खिलाफ ले चुके हैं। इस वेन्यू पर पांच पारियों में चार विकेट ले चुके हैं। हाईली रिकमेंडेड प्लेयर हैं, अपनी टीम में इनको जरूर शामिल करें। इस मैच में भी एक दो विकेट ले सकते हैं। अगले प्लेयर आते हैं हैरी ब्रुक्स। इनका फॉर्म बहुत ही अच्छा है, पांच विकेट, तीन विकेट, मल्टीपल टाइम इन्होंने डिसेंट परफॉर्मेंस करके दिया है। पिछले पांच मैचों में दो बार विकेटलेस भी रहे हैं और सबसे बड़ा की फैक्टर पता है क्या है, एक मैच इस वेन्यू पर खेले हैं और उसमें इन्होंने पांच विकेट लिया था। बहुत अच्छी गेंदबाजी करते हैं और आपकी जीएल टीम में ये गेम चेंजर का रोल भी प्ले कर सकते हैं। इनकी वापसी हो रही है टीम में, मेरी तरफ से रिकमेंडेड प्लेयर है, हाईली रिकमेंडेड प्लेयर हैं, आप अपनी टीम में जरूर शामिल करें। इस वेन्यू पर अच्छी गेंदबाजी करते हैं, एक मैच में पाँच विकेट ले चुके हैं, तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप अपने जीएल टीम में बना सकते हो। अगले प्लेयर आते हैं केन रिचर्डसन। फॉर्म बहुत अच्छा है, दो विकेट, तीन wicket, back to back the Hundred में डिसेंट परफॉर्मेंस कर रहे हैं और मल्टीपल टाइम इन्होंने पिछले पांच पारियों में दो या दो से ज़्यादा विकेट लिया है, चार विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। इस वेन्यू पर एक ही मैच खेले और इन्होंने तीन विकेट लिया है, तो ये भी हाईली रिकमेंडेड प्लेयर हैं, इनको भी आप अपनी टीम में शामिल कर सकते हो। इस वेन्यू पर बहुत अच्छी गेंदबाजी करते हैं, बैक टू बैक दो दो तीन तीन विकेट ले रहे हैं, दी Hundred में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और मुझे लगता है कि इस मैच में भी अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं, दो तीन विकेट ले सकते हैं, तो अपनी टीम में इनको जरूर शामिल करें। अगले प्लेयर आते हैं इमरान ताहिर। पिछले पाँच मैचों से विकेटलेस हैं, एक भी विकेट पिछले पाँच पारियों में नहीं मिला है। ऐसे में इनको टीम से ड्रॉप भी किया जा सकता है। इस वेन्यू पर पाँच मैच खेले हैं, पाँच विकेट लिए हैं और ट्रेंट के खिलाफ तीन मैच खेले हैं, दो विकेट लिए हैं। मुझे लगता है कि इस मैच में इन्हें ड्रॉप भी किया जा सकता है।
बट अगर इनको मौका दिया गया तो ये इस मैच में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं और गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। आपकी जीएल टीम में हो सकता है इस मैच में दो तीन विकेट ले जाएं, बट मैं इनको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। आइए अब बात करते हैं Trent Rockets की। तो इनकी एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन आपको स्क्रीन पर शो हो रही है। एलेक्स हेल्स और डेविड मलान की भयानक विध्वंसक जोड़ी आपको एक बार फिर से देखने को मिलेगी। कैड मोरे को तीसरे नंबर पे बल्लेबाजी कराया जाएगा और कॉलिन मुनरो चौथे नंबर पे बल्लेबाजी करेंगे। टॉप फोर में चार विध्वंसक विस्फोटक बल्लेबाज बल्लेबाजी करेंगे। नीचे के बल्लेबाजों की बैटिंग तो उतनी आती नहीं है, साथ ही साथ खतरनाक गेंदबाजों की गेंदबाजी हमें देखने को मिलेगी। राशिद खान की वापसी हो सकती है शमसी की जगह और सैम कुक आ सकते हैं ल्यूक फ्लेचर की जगह, क्योंकि इस साल उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हैं। पिछले मुकाबले में ये एक भयानक जीत दर्ज करके आ रहे हैं मैनचेस्टर के खिलाफ। मैनचेस्टर की टीम ने एक सौ नवासी रन बोर्ड पर खड़ा किया था और आठ विकेट से Trent Rockets की टीम मुकाबला जीत गई। एक महा रन चेस, एक मैसिव रन चेस हमें देखने को मिला Trent Rockets की तरफ से और इस साल बहुत ही ज़बरदस्त प्रदर्शन करे Trent Rockets की टीम। डेविड मलान लगातार बैक टू बैक बड़ी पारियां खेल रहे हैं, हॉट फॉर्म में है। चौवालीस गेंदों पे अंठानवे रन बनाया और एक असंभव दिख रहा स्कोर को संभव बनाया, एक महारन चेस करवाया। उससे पहले भी इक्यासी रन बनाए थे, फॉर्म में नहीं थे। मैंने प्रेडिक्ट किया था कि ये इस मैच में चल सकते हैं और उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया। खतरनाक फॉर्म में है डेविड मलान, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। इनके बल्लेबाज लगातार हेल्स रन कर रहे हैं, कैडमोरे रन कर रहे हैं, समित पटेल अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और बाकी की गेंदबाज भी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। पिछले मैच में सिर्फ चौरासी गेंदों पर एक सौ नवासी रन चेस हो गया, एक महा रन चेस, एक रिकॉर्ड रन चेस करके आ रही है Trent Rockets की टीम। हाई कॉन्फिडेंस के साथ इस मुकाबले में उतरेगी। तो दो की फैक्टर आपको ध्यान देने हैं। पहला ये कि बर्मिंघम के होम ग्राउंड पर ये मुकाबला खेला जाने वाला है, जहां पर ये लोग चार मैच खेले हैं। हाई स्कोरिंग गेम भी हुआ है और लो स्कोरिंग गेम भी हुआ है, रन चेस भी हुआ है और डिफेंड भी, भी हुआ है और चारों ही मैच बर्मिंघम की टीम जीती है इस ग्राउंड पर। और दूसरा फैक्ट ये कि Trent Rockets की टीम बहुत ही अच्छे फॉर्म में इस साल ऑलरेडी बर्मिंघम को हरा चुकी है। साथ ही साथ पिछले मुकाबले में एक सौ नवासी रन का महा रन चेस करके आ रही है। इनके बल्लेबाज सीरियसली बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। इस टीम की कमजोर कड़ी इनकी गेंदबाजी हो सकती है, लेकिन इनके बल्लेबाज इतने बड़े इतने अच्छे फॉर्म में हैं कि कोई भी रन, कोई भी बड़ा रन चेस ये कर सकते हैं। तो बल्लेबाजी इस टीम की सबसे बड़ी ताकत है। ये इनके प्लेयर्स का प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं खतरनाक खूंखार एलेक्स हेल्स की। तो आखिरी मुकाबले में तैंतालीस रन, तिरालीस रन, अंठावन run, back to back decent पारियां खेल कर आ रहे हैं और ये फॉर्म में नहीं थे। और मैंने आपसे कहा था कि एलेक्स हेल्स फॉर्म में वापसी कर सकते हैं और उस मैच में इन्होंने अंठावन रन बनाया। और उसके बाद मैंने आपको कहा कि जब एक बार एलेक्स हेल्स इस तरीके के फॉर्म में दिखते हैं, इस तरीके के टच में नजर आते हैं, तो लगातार डिसेंट पारियां खेलते हैं, लगातार रन बनाते हैं और वही चीज़ हमें देखने को मिली। ऐसा लॉजिकल एनालिसिस आपको यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा, इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि मेरी वीडियो पूरा देखा करो, क्योंकि ऐसी डीप और लॉजिकल एनालिसिस कोई भी यूट्यूब पर नहीं करता है। बर्मिंघम के खिलाफ अंठावन और अड़तीस दो बैक टू बैक डिसेंट पारियां खेल चुके हैं और तीन मैचों में बर्मिंघम के खिलाफ एक सौ नौ रन बना चुके हैं। इस वेन्यू पर सिर्फ एक मैच खेले, अड़तीस रन बनाए। इस वेन्यू पर अच्छा खेलते हैं, फॉर्म बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है इनका। साथ ही साथ बर्मिंघम के खिलाफ भी बैक टू बैक डिसेंट पारियां खेल चुके हैं, इस वेन्यू पर अच्छा खेलते हैं। तो मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड प्लेयर है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी बेहतरीन पिक हो सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा कंसिस्टेंट नजर आ रहे हैं, कंसिस्टेंसी के साथ हर मैच में थर्टी प्लस का स्कोर कर रहे हैं।
अगले प्लेयर आते हैं डेविड मलान, जो कि फॉर्म में बिल्कुल भी नहीं थे, बैक टू बैक फ्लॉप पारियां दे रहे थे, डबल डिजिट भी क्रॉस करना मुश्किल हो गया था। लेकिन ये एक तूफान के आने से पहले की शांति थी और उसके बाद जब तूफान आया तो सब कुछ उड़ाकर लेकर चला गया। अट्ठासी रन की पारी आई, उसके बाद अंठानवे रन की पारी आई और महा रन चेस हमें देखने को मिला। बर्मिंघम के खिलाफ तीन पारी खेले हैं जिसमें दो फ्लॉप पारी आई है, लेकिन एक इक्यावन की पारी भी हमें देखने को मिल रही है। इस वेन्यू पर ही उन्होंने इक्यावन रन बर्मिंघम के खिलाफ बनाया था। इस वेन्यू पर बर्मिंघम के खिलाफ बहुत ही अच्छा खेलते हैं, फॉर्म इनका बहुत ही खतरनाक है और इस मैच में भी ये बड़ा स्कोर कर सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी बेहतरीन पिक हो सकते हैं और आपकी टीम में तो ये होंगे ही होंगे। इस मैच में भी इनके बल्ले से एटलीस्ट अर्धशतक तो आ ही सकता है, तो इनको अपनी टीम में जरूर शामिल करें। अगले प्लेयर आते हैं टॉम कैडमोरे, इनको अपनी टीम में जरूर शामिल करें। मैंने आपको बताया ही था कि मैं ऐसा विकेट कीपर लेने वाला हूं जो कि टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करता है और वही विकेट कीपर है टॉम कैडमोरे, जो कि इनकी टीम की तरफ से विकेट कीपिंग करते हुए नजर आ सकते हैं और एक विकेट कीपर तो हमें लेना ही है, तो टॉम कैडमोरे बेहतरीन पिक हो सकते हैं। आखिरी मुकाबले में तीस रन बनाया था क्रूशियल, और बर्मिंघम के खिलाफ दो मैचों में इकहत्तर रन जरूर बनाए, लेकिन एक ही मैच में इकहत्तर रन बनाए थे, एक मैच में डक पे आउट हुए थे। इस वेन्यू पर अभी तक मैच नहीं खेले हैं, लेकिन बर्मिंघम के खिलाफ बहुत ही अच्छा खेलते हैं। इकहत्तर की पारी हमें देखने को मिल चुकी है और आखिरी मुकाबले में फॉर्म में भी वापसी कर चुके हैं। तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करेंगे, हाईली रिकमेंडेड प्लेयर है, अपनी टीम में जरूर शामिल करें as a wicket keeper. Colin Munro चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। फॉर्म डिसेंट है, छत्तीस, सत्ताईस, छत्तीस, चौंतीस, बैक टू बैक डिसेंट पारी इनके बल्ले से आ रही है। बर्मिंघम के खिलाफ आखिरी इनिंग जो खेले थे उसमें इन्होंने छत्तीस रन बनाया था, दो मैचों में तैंतालीस रन बर्मिंघम के खिलाफ बना चुके हैं। रिकॉर्ड उतना जो है इंपैक्टफुल नहीं है, उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन फॉर्म इस खिलाड़ी के साथ है, टच इस खिलाड़ी के साथ है, कॉन्फिडेंस इस खिलाड़ी के साथ है। चौथे नंबर पे बल्लेबाजी करेंगे और गेंदें खेलने को मिले तो फिर ये बड़ी पारियां खेल सकते हैं, ताबड़तोड़ हेल्दी स्ट्राइक रेट से तीस चालीस रन बना सकते हैं। मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड प्लेयर अपनी टीम में जरूर शामिल करें। यॉन कुक बैन दाएं हाथ के बल्लेबाज, चौंसठ रन की एक पारी हमें देखने को मिल रही है। बर्मिंघम के खिलाफ एक ही मैच खेले हैं, बत्तीस रन बनाया, टीम के खिलाफ बहुत अच्छा खेलते हैं, लेकिन ट्रेंट रॉकेट का टॉप ऑर्डर इतना अच्छा फॉर्म में है कि मुझे नहीं लगता है कि नीचे के बल्लेबाजों को उतनी गेंदें खेलने को मिलेगी, इसलिए मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। बाकी अगर आपको लगता है कि टॉप ऑर्डर अगर कोलैप्स हो सकता है और इनकी बल्लेबाजी आ सकती है तो इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हो, बट मैं इनको अपनी टीम में शामिल नहीं करूंगा। Lewis Georgie zero wicket zero wicket, पाँच रन एक विकेट, उनतीस रन सतहत्तर रन। बल्लेबाजी में अच्छे फॉर्म में है लेकिन गेंदबाजी में विकेट नहीं ले पा रहे हैं। छठवें सातवें नंबर पर बल्लेबाजी करते हैं, हेल्दी स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं, लेकिन ट्रेंट रॉकेट के ऊपर के बल्लेबाज इतने अच्छे फॉर्म में है कि इनकी भी बल्लेबाजी आनी मुश्किल है। तो बल्लेबाजी के लिए इनको अपनी टीम में शामिल करना मूर्खता होगा और गेंदबाजी में इन्हें विकेट नहीं मिल रहा है। बर्मिंघम के खिलाफ आखिरी मुकाबला जो खेले थे उसमें पांच रन बनाया था, एक विकेट लिया था। एक मैच में पच्चीस रन बना चुके हैं, तीन मैचों में सिर्फ तैंतीस रन बनाए बर्मिंघम के खिलाफ, एक विकेट लिए हैं। इस वेन्यू पर अभी तक इन्हें विकेट नहीं मिला है। मैं इनको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, बाकी आप अपनी टीम में इनको शामिल कर सकते हो। अगले प्लेयर आते हैं समित पटेल, दो विकेट आखिरी मुकाबले में, उससे पहले एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक मैच में एक विकेट ले रहे हैं, एक मैच में दो विकेट ले रहे हैं और इस मैच में भी हो सकता है एक विकेट ले जाएं। आप अपनी टीम में इनको शामिल कर सकते हो। बर्मिंघम के खिलाफ आखिरी मुकाबला जो खेले थे उसमें दो विकेट लिया था, उससे पहले इकतीस रन एक विकेट, सोलह रन एक विकेट। बर्मिंघम के खिलाफ बहुत ही अच्छा परफॉर्म किए हैं, बैक टू बैक तीन मैचों में डिसेंट परफॉर्मेंस किए हैं, तीन पारियों में सैंतालीस रन और चार विकेट बर्मिंघम के खिलाफ ले चुके हैं। इस वेन्यू पर एक मैच खेले, इकतीस रन बनाया और एक विकेट लिया है।
तो ये भी आपकी टीम में जरूर होने चाहिए। दाएं हाथ के बल्लेबाज हैं और बाएं हाथ से ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करते हैं, हाईली रिकमेंडेड प्लेयर हैं, अपनी टीम में जरूर शामिल करें। अगले प्लेयर आते हैं डैनियल सैम्स, तीन विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, बैक टू बैक तीन विकेट। पिछली पांच पारियों में तीन बार तीन विकेट ले चुके हैं, पच्चीस रन, इक्कीस रन, दो डिसेंट पारियां भी खेल चुके हैं। और बर्मिंघम के खिलाफ एक मैच खेले उसमें इन्होंने तीन विकेट लिया है, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। बर्मिंघम के खिलाफ अच्छी गेंदबाजी कर चुके हैं, बल्लेबाजी करने की भी क्षमता रखते हैं, दाएं हाथ के बल्लेबाज हैं और बाएं हाथ से मीडियम पेस गेंदबाजी करते हैं, हाईली रिकमेंडेड प्लेयर हैं। मुझे लगता है कि इस मैच में ये दो तीन विकेट ले सकते हैं और आपको खूब सारा पॉइंट्स करके दे सकते हैं। अगले प्लेयर आते हैं ल्यूक वुड, फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, चार मैच में पिछली पांच पारियों में चार मैच में विकेट लेस रहे हैं और एक मैच में दो विकेट लिया है। बर्मिंघम के खिलाफ दो मैच खेले हैं, अभी तक विकेट इन्हें नहीं मिला है। इस वेन्यू पर एक मैच खेले, अभी तक विकेट नहीं मिला है। ना ही इस वेन्यू पर अच्छी गेंदबाजी करते हैं, ना ही बर्मिंघम के खिलाफ इनका रिकॉर्ड अच्छा है और ना ही फॉर्म उतना अच्छा है, तो मेरी तरफ से ये रिकमेंडेड नहीं है। अगले प्लेयर आते हैं सैम कुक, फॉर्म डिसेंट है, एक विकेट, तीन विकेट। उसके अलावा बर्मिंघम के खिलाफ एक ही मैच खेले हैं, दो विकेट लिए हैं। बर्मिंघम के खिलाफ अच्छी गेंदबाजी करते हैं, बट मुझे नहीं लगता कि इस मैच में ये अच्छी गेंदबाजी करेंगे, तो मैं इनको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। आप चाहो तो अपनी टीम में इनको शामिल कर सकते हो। अगले प्लेयर आते हैं तबरेज़ शम्सी, पाँच विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट। फॉर्म इनका अच्छा है। बर्मिंघम के खिलाफ एक मैच खेले, एक विकेट लिए हैं। इस वेन्यू पर एक मैच खेले, एक विकेट लिए हैं और टोटल बर्मिंघम के खिलाफ एक ही मैच खेले, एक ही विकेट लिए हैं। फॉर्म उतना अच्छा नहीं है इनका, मतलब दी Hundred में उतना अच्छा नहीं रहा है, लेकिन दी Hundred से पहले इंटरनेशनल मैचों में, टी ट्वेंटी मैचों में अच्छा परफॉर्म करके आ रहे हैं, लेकिन दी Hundred में तीन चार मैच खेले हैं और उसमें इन्होंने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया है। और राशिद खान की टीम में वापसी हो सकती है और राशिद खान अगर आते हैं तो ये टीम से बाहर जा सकते हैं और मैं राशिद खान को अपनी टीम में शामिल करना चाहूँगा, इनको शामिल नहीं करूँगा। इनकी जगह राशिद खान आते हैं तो मैं उनको अपनी टीम में लूँगा, बाकी तबरे-, तबरेज़ शम्सी को मैं अपनी टीम में पिक नहीं करूंगा। बाएं हाथ से चाइनामैन गेंदबाजी करते हैं। आइए अब मैं आपको अपनी Dream11 की टीम दिखा देता हूं। टीम डिस्कस करने से पहले मैं आप सभी लोगों को एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा। अगर आप पाँच हज़ार रुपये का बोनस एक्सट्रैक्ट करना चाहते हो तो रॉयल Real11 को अभी डाउनलोड कर लो। मेरा कूपन कोड कैपिटल में INETV जरूर यूज़ कर लेना, ठीक है। Real11 आपको डाउनलोड करना है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से डाउनलोड करना है और मेरा कूपन कोड INETV यूज़ करना है, ठीक है। आपको पाँच हज़ार रुपये तक का बोनस मिल सकता है। तो कैडमोरे को एज ए विकेट कीपर मैंने अपनी टीम में लिया है। हेल्स, कॉलिन मुनरो और डेविड मलान, ये तीन बल्लेबाज मेरी टीम में है। लियम लिविंगस्टोन, विल स्मिथ, ये दो मैंने फोनिक्स की तरफ से बल्लेबाज लिए हैं। मोइन अली और डैनियल सैम्स दो ऑलराउंडर हैं। टॉम हैम, हैरी ब्रुक्स और राशिद खान, ये तीन गेंदबाज हैं। कैप्टन मैंने फिलहाल बनाया है डेविड मलान को और वाइस कैप्टन विल स्मिथ को बनाया है। ग्रैंड लीग में ही आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना, अदरवाइज बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाएगा। और स्मॉल लीग के लिए ये और ये कॉम्बिनेशन बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो डेविड मलान और लियम लिविंगस्टोन का कॉम्बिनेशन बेस्ट रहेगा स्मॉल लीग के लिए। और इससे भी कम रिस्क लेना चाहते हो तो आप इनको इनको बना सकते हो captain vice captain small league में। बाकी ग्रैंड लीग में आप विल स्मिथ को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो और ये कॉम्बिनेशन भी बेस्ट रहेगा स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग में, बहुत दोनों जगह, ठीक है। तो ये है मेरी टीम। बाकी फाइनल अपडेटेड टीम हमेशा की तरह आपको Telegram पर देखने को मिलेगी, तो हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहाँ पर फाइनल अपडेटेड टीम वगैरह दी जाती है और भी बहुत सारे स्टैट्स वगैरह दिए जाते हैं और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो 70 टू 80% टाइम आप कॉन्टेस्ट जीतोगे ही जीतोगे, क्योंकि इतनी डीप और इतने सटीक एनालिसिस के साथ हमारी टीम बनाई जाती है कि विनिंग चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। आइए अब बात करते हैं पाँच के पंच की, यानी कि हमारे पांच प्रेडिक्शन की। तो पहला प्रेडिक्शन ये है कि पावर प्ले में 40 से ज़्यादा रन देखने को मिल सकते हैं। इस विकेट पे बहुत सारा रन हमें देखने को मिलता है और 100 गेंदों पे 160 प्लस रन भी हमें देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है 170 प्लस भी देखने को मिल जाए। दोनों टीमों के बल्लेबाज अच्छे फॉर्म में हैं और बहुत सारा रन इस विकेट पे देखने को मिलता है। Trent Rockets की टीम टॉस जीत सकती है। तीसरा प्रेडिक्शन है। चौथा प्रेडिक्शन ये है कि विल स्मिथ और डेविड मलान इस मुकाबले में गेम चेंजर हो सकते हैं। आपकी जीएल टीम में भी ये गेम चेंजर का रोल प्ले कर सकते हैं। और पांचवा प्रेडिक्शन ये है कि ये मुकाबला Trent Rockets की टीम जीत सकती है। जी हाँ, according to me Trent Rockets में be the winner of this match. बाकी आपको क्या लगता है, ट्रेंट जीतेगी या फिर फोनिक्स, आप हमें comment करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और पहली बार इस चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। धन्यवाद।